नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope सब कुशल मंगल होंगे। आप लोगों का मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं पारंपरिक सात्विक भोजन का रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनने वाला है। तो देखिए क्या है ना, हम मतलब ये गोभी, परवल ये सब खा खा के ऐसे लगता है जैसे पक चुके हैं, अब अच्छा भी नहीं लगता है। तो आज मैं कुछ अलग रेसिपी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, जो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। आप लोगों को भी लगता होगा जो अब गोभी वोभी खाने का मन नहीं करता है, मुझे तो ऐसे ही लगता है। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये मैंने लिया है मेथी साग, इन्हें अच्छे से कट करके धो लिया है। और आज की रेसिपी है ना, वो एकदम वैष्णव वाली थाली बनने वाली है, हम बिना प्याज लहसुन का बनाएंगे। तो अभी सावन भी चल रहा है और वैसे भी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो प्याज लहसुन नहीं खाते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल बनने वाली है। तो देखिए अब हम कर लेंगे गैस को ऑन, और मैंने कर लिया है पूरा तैयारी। आप सब्जियां देख के समझ सकते हो, एकदम आज हरी हरी बनने वाली है, हेल्दी हेल्दी खाना। तो चलिए तैयारी मतलब बनाना शुरू करते हैं, सॉरी। तो अब एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें डालेंगे सरसों तेल। तो आप जब कभी भी कोई साग भाजी बनाते हो तो उसमें सरसों तेल ही डालिएगा, अगर आप खाते हैं तो, तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो अब हम डालेंगे तेल में पाँच फोड़न हींग, और पाँच फोड़न में ऑलरेडी डाई होता है, लेकिन हमें मेथी में ज़्यादा राई डालना था तो मैंने अलग से भी थोड़ा डाला है। अब डालेंगे एक लाल मिर्च और आलू। तो आलू का ऐसे छोटा छोटा टुकड़ा में कट कर लेना है। अगर आप आलू नहीं खाते हैं तो आलू स्किप कर सकते हैं, सिर्फ मेथी भी आप फ्राई कर सकते हैं। अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और हरी मिर्च। तो चार से पाँच मिनट हमें फ्लेम हाई करके ही हमें आलू को भूनना है, थोड़ा क्रंची जैसे कर लेना है। तो उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा हल्दी पाउडर और थोड़ा मिर्ची पाउडर। तो इस भुजिया में हम मसाला ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे, बस थोड़ा कलर के लिए हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर डाले हैं। तो अब हम डाल देंगे मेथी साग। तो जब आलू मतलब समझिए सेवेंटी परसेंट पक चुका रहेगा, उसके बाद हमें साग डालना है। नहीं तो आप अगर पहले साग डाल देंगे ना तो थोड़ा भुजिया जो है ना वो गीला गीला जैसे हो जाता है। अगर आप फ्रेश खिली खिली भुजिया बनाएंगे मेथी का भाजी तो आपको ऐसे ही बाद में डालना पड़ेगा, फिर वो अच्छा से खिला खिला बनेगा। तो देखिए अब इसमें ना कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत है नहीं। तो अब हम इन्हें कर देंगे दूसरे साइड ट्रांसफ़र। अब इस साइड हम चलाएं चढ़ाएंगे सब्जी। तो बस बीच बीच में चलाते रहना है, बाकी कुछ नहीं करना है मेथी आलू फ्राई में।
तो अब हम इधर कढ़ाई एक चढ़ा देते हैं। तो ये जो सब्जी है ना, मतलब आलू बैगन पापड़ी, हम लोगों में तो बोलते हैं आलू भट्टा सीम, आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट करके बताइएगा। तो अब कढ़ाई में ले लेंगे सरसों तेल, पाँच फोड़न, हींग, तेज पत्ता और हरी मिर्च। अब जब अच्छे से एकदम चटक जाए उसके बाद हम डालेंगे पापड़ी। तो ये भाजी है ना, मतलब मैं इधर अपने फ्रेंड्स लोगों को भी बहुत ही ज़्यादा रेसिपी सिखाई हूँ। अब वो लोग भी वीक में एक दिन ज़रूर बना के खाते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है आलू बैंगन पापड़ी का इतना ज़्यादा अच्छा टेस्टी सब्जी बनता है। तो देखिए जब पापड़ी दो से तीन मिनट हम पापड़ी को भून लेंगे उसके बाद हम डालेंगे आलू। और आलू पापड़ी को साथ में फिर हमें कम से कम चार से पाँच मिनट भूनना है। और गैस का फ्लेम हम हाई ही रखे हैं। अगर आपके कढ़ाई में ये चिपकने वाला कढ़ाई अगर होता है तो फिर आप फ्लेम थोड़ा मीडियम स्लो कर सकते हैं। तो अब हम डाल देंगे बैगन और उसके बाद डालेंगे टमाटर। तो टमाटर ज़्यादा डालना है मैंने, अगर टमाटर ज़्यादा ही डाला जाता है आपके पास है तो आप दो तीन चार भी टमाटर डाल सकते हैं। अब स्वाद अनुसार नमक डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक के पाँच से सात मिनट तक हमें पकाना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए, मतलब थोड़ा सिद्ध हो जाए। तो देखिए इधर भुजिया भी कितना खिला खिला बन के तैयार है। गैस का फ्लेम ना स्लो करके आप ना ऐसे भूनेंगे तो बहुत ही खिला खिला भुजिया बनता है। तो देखिए अपना भुजिया बनके हो गया है तैयार। इधर सब्जियां भी तो आधा पक ही चुकी है। अब हम चढ़ाएंगे चावल। तो मैं तो एक साथ ही चावल मतलब धो के एक साथ ही चढ़ा देती हूँ। और इधर का चावल है ना वो गीला नहीं होता है और एक उबाल में ही बन भी जाती है। तो इसके लिए चावल में ज़्यादा इधर कुछ सोचना नहीं पड़ता है, आप धो चढ़ा दो बस बन जाएगा। तो अब हम सब्जी में डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला पाउडर और मिर्ची पाउडर। अब अदरक हम वैसे ना घिस के डाल सकते थे, लेकिन मैंने मतलब नहीं डाला, तो इसके लिए हम डाल देंगे अदरक का पाउडर। और तीन से चार चम्मच हम डालेंगे सरसों का पाउडर। तो सरसों का पाउडर मैंने खुद ही बनाया है, अगर आपके पास नहीं है तो आप सरसों पीस के भी डाल सकते हैं, राई सरसों जो भी है आपके पास वो आप पीस के भी डाल सकते हैं। और अगर आपको सरसों पाउडर का रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट में बताइएगा, तो मैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो अभी सब्जी में पानी नहीं डाला था, तेल में ही हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे चार से पाँच मिनट। फिर हम डालेंगे पानी।
तो पानी आप अपने फैमिली के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सब्जी वैसे तो मतलब चावल रोटी सबके साथ अच्छा लगता है, लेकिन चावल के साथ तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट लगता है, क्या ही बताएं। मेरा फेवरेट है। मुझे तो मतलब ज़्यादा सूखा भाजी भी नहीं पसंद है, फ्लावर परवल सबसे भी अच्छा बैगन पापड़ी ऐसे लगता है। आप लोगों को क्या लगता है ज़रूर कमेंट में बताइएगा। तो देखिए अब हम डालेंगे अमचूर पाउडर। टमाटर भी ज़्यादा डाले थे तो इस सब्जी में ना खटाई मतलब इतना ज़रूरी है, हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट खटाई ज़्यादा ही इसमें डाला जाता है। जितना खट्टापन डालेंगे ना उतना ज़्यादा टेस्टी बनता है। और देखिए एक उबाल में मेरा चावल बन के हो गया है तैयार। तो मैं तो हमेशा चावल में पानी निकाल के ही बनाती हूँ, आप लोग भी कोशिश कीजिएगा, क्योंकि इधर के चावल में थोड़ा ये होता है ना, दवा ववा रहता है, ख़राब ना हो इसके लिए तो पानी निकाल के हम बनाते हैं तो थोड़ा हेल्दी रहता है। तो अब हम डालेंगे सब्जी में और दाल में हरी धनिया। तो दाल तो मैं सुबह के चाय के साथ ही सेट कर देती हूँ, बाद में तड़का धनिया वनिया सब डालती हूँ तो हल्का पड़ता है। क्योंकि क्या है ना, लंच आप बनाओ कितना भी जल्दी करो ना तो आपको थोड़ा ना थोड़ा ना घाई घाई हो ही जाती है। तो अब हम दाल में सब्जी में डाल देंगे हरी धनिया। तो फ्रेंड्स ये आलू बैंगन सीम का सब्जी आपको कैसी लगी देखिए, और देखने से आपको बिलीव नहीं होगा जो मतलब कितना अच्छा कलर आया है और स्वाद तो इतना ज़्यादा होता है, क्या ही बताएं, पहले ही बताए हैं मेरा फेवरेट है। अब इधर अपना दाल भी बन के हो गया है तैयार। तो अब हम कर लेते हैं प्लेटिंग, मतलब थाली परोसते हैं। तो आज के रेसिपी में क्या था लंच में, दाल चावल आलू भट्टा सीम का सब्जी और आलू मेथी की भुजिया और अचार। तो फ्रेंड्स अगर आज की लंच रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।